दुनिया में सबसे बड़े लोकतंत्र भारत में 2024 की loksabhaChunav प्रक्रिया 44 दिनों में सात दौर की वोटिंग के बाद शनिवार को खत्म हो गई। भारत की संसद के निचले सदन लोकसभा की 543 सीटों के लिए चुनाव लड़ रहे 8000 से ज्यादा उम्मीदवारों की किस्मत दांव पर है। मंगलवार सुबह 8 बजे से वोटों की गिनती शुरू हो जाएगी। वोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन या ईवीएम के जरिए डाले गए। ईवीएम का इस्तेमाल 2004 से किया जा रहा है। चुनाव अधिकारियों की देखरेख में वोट डाले जाते हैं। वोटर अपनी पसंद के उम्मीदवार के नाम के आगे वोट वाला बटन दबाकर वोट डालते हैं।
All the EVMs, uh, in which votes have been recorded, they are placed in a strong room which is sealed after the election material is received from the polling parties. And that seal which is put first on the EVMs when they are closed after the polling, the, that seal contains the signatures, uh, of all the candidates or their polling agents. When the, they are put in the strong room, the strong room after being sealed also has, uh, signatures of the authorized representatives of the parties. So once the counting process starts, the candidates are notified, the political parties are notified. This is as per the ECI instructions. And in their presence, the strong rooms are opened, the machines are brought to the room, counting hall.
चुनाव आयोग वोटों की गिनती की निगरानी के लिए हर लोकसभा सीट के लिए रिटर्निंग अधिकारी तैनात करता है। उनकी मदद सरकारी कर्मचारी करते हैं। वोटिंग खत्म होने के बाद ईवीएम को सील कर कड़े पहरे में रख दिया जाता है। वोटों की गिनती वाले दिन सभी राजनीतिक पार्टियों के नुमाइंदों की मौजूदगी में उन्हें खोला जाता है।
First, the postal ballots are taken up for counting. And as per the instructions of the Election Commission, uh, about half an hour after the postal ballot counting has started, the first round is conducted of the EVM counting. And then round by round, the machines are brought, put on the table, and the result button is pressed to, uh, see how many votes were cast in that particular polling, uh, in that particular EVM.
वोटों की गिनती जहां की जाती है वहां 14 मेजें लगाई जाती हैं। हर ईवीएम की कंट्रोल यूनिट के जरिए वोटों की गिनती राउंड में की जाती है और हर राउंड के बाद नतीजों का ऐलान किया जाता है। 2013 में शुरू किया गया voter verification paper audit trail या वीवीपैट सिस्टम हर वोट के लिए एक पेपर स्लिप निकलती है। वोटर को ये स्लिप दिखाई देती है। वोटों की गिनती शुरू होते ही शुरुआती रुझान और नतीजे आने शुरू हो जाएंगे। आखिरी नतीजे 4 जून की रात या 5 जून की सुबह तक आने की उम्मीद है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।